नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको रिंग थ्योरी की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा। आज हम बात करेंगे Idempotent Element के बारे में। पहले इसकी डेफिनेशन देखेंगे और फिर एग्जांपल करेंगे। तो यहाँ पे डेफिनेशन हमारे किस तरह से है कि an element A in a ring is idempotent if A square is equals to A. यानी अगर ए इंटू ए हम फाइंड आउट करें, यहाँ पे ए स्क्वायर का मतलब है ए इंटू ए और ये हमारा सेकेंड ऑपरेशन है रिंग में, तो ये किसके इक्वल आ जाए, ए के इक्वल आ जाए, तो हम बोलेंगे कि ए जो है वो आइडेम्पोटेंट है। अब एक चीज़ देखो, अगर हम जेड एम की बात करें तो हम मान लेते हैं कि आर जो है वो जेड एम में बिलोंग कर रहा है, ठीक है, such that R square is equals to R. हम मान लेते हैं आर हमारा क्या है, आइडेम्पोटेंट है। तो if and only if R into R minus one is equals to zero, इसको हम इधर ले आएंगे और फिर आर कॉमन ले लेंगे। और यहाँ पे जो इंटू है, जो मल्टीप्लिकेशन जो डिफाइन है वो किस तरह से डिफाइन है, मल्टीप्लिकेशन मॉडुलो डिफाइन है, यानी R multiplication modulo R minus one. और ये हमारा किसके इक्वल आ रहा है, ज़ीरो के इक्वल आ रहा है, यानी रिमाइंडर ज़ीरो बच रहा है। तो if and only if M divides R R minus one. तो यहाँ से हमें क्या पता चला कि अगर एम जो है वो आर आर माइनस वन को डिवाइड कर रहा है, then R square is idempotent, sorry R जो है वो आइडेम्पोटेंट होगा। यहाँ पे एग्जाम्पल देख लेते हैं। एग्जाम्पल हमारा किस तरह से है, हमने यहाँ पे जेड टेन ले लिया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ज़ीरो तो जो है वो हमेशा आइडेम्पोटेंट होगा किसी भी रिंग के लिए, और वन जो है अगर एग्जिस्ट कर रहा है तो ये भी हमेशा आइडेम्पोटेंट होगा। अब यहाँ पे अगर हम टू की बात करें तो टू स्क्वायर क्या आएगा, फोर। अब एक और चीज़ देखो, जेड एम की अगर हम बात करें, अगर इसमें कोई एलिमेंट ले रहे हैं कि उसका स्क्वायर अगर एम से लेस आ रहा है तो वो आइडेम्पोटेंट नहीं होगा। जैसे यहाँ पे टू, टू का स्क्वायर फोर आ रहा है तो फोर हमारा लेस देन टेन है तो वो आइडेम्पोटेंट नहीं होगा। थ्री की अगर हम बात करें तो थ्री स्क्वायर क्या आ रहा है, नाइन आ रहा है, नाइन हमारा लेस देन टेन है, ठीक है, तो थ्री जो है वो हमारा आइडेम्पोटेंट नहीं होगा। अब अगर हम फोर की बात करें तो four into three, four into three क्या आएगा हमारा, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व आएगा, और ट्वेल्व जो है उसका अगर हम टेन से डिवाइड करें तो रिमाइंडर क्या बचेगा, टू बचेगा, ज़ीरो नहीं बचा। तो इसका मतलब फोर जो है वो हमारा आइडेम्पोटेंट नहीं हो सकता। लेकिन अगर हम फाइव की बात करें तो फाइव स्क्वायर क्या आएगा हमारा, ट्वेंटी फाइव, और रिमाइंडर क्या बचेगा, फाइव, तो ये हमारा आइडेम्पोटेंट हो जाएगा। सिक्स स्क्वायर थर्टी सिक्स आएगा, सिक्स बचेगा, तो ये भी हमारा आइडेम्पोटेंट हो जाएगा। तो इसमें जेड टेन में हमारे इतने ही Idempotent Element होते हैं। अब कुछ रिजल्ट्स हमारे आइडेम्पोटेंट के लिए हैं, उनको देख लेते हैं। सबसे पहली चीज़, for any ring ज़ीरो एंड वन, अगर वन एग्जिस्ट कर रहा है तब, अगर एग्जिस्ट नहीं कर रहा है तब हम इसकी बात नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि रिंग में ज़रूरी नहीं कि यूनिटी हो। आर ऑलवेज आइडेम्पोटेंट, तो ये हमेशा आइडेम्पोटेंट होंगे, ठीक है। लेकिन इंटीग्रल डोमेन में, या इस तरह से देखें, यहाँ पे लिख लेते हैं in field skew field, skew field यानी डिवीजन रिंग बोलते हैं जिसको, skew field integral domain zero and one are the only idempotent, idempotent, ठीक है। तो जैसे अगर हम यहाँ पे जेड एम में देखें तो Z three, Z five, Z seven, Z eleven, इन सब में जो है, यानी यहाँ पे एम अगर प्राइम है तो इन सब में ज़ीरो और वन के अलावा कोई भी आइडेम्पोटेंट नहीं होगा। अब यहाँ पे एक और नोट देख लेते हैं, if A is an idempotent element in R, ठीक है, with unity, this implies that one minus A is also idempotent. तो यहाँ पे वन माइनस ए भी जो है वो आइडेम्पोटेंट होगा, ठीक है। इसका प्रूफ भी देख लेते हैं। यहाँ पे देखो वन माइनस ए स्क्वायर, ये हमारा वन माइनस ए के इक्वल आना चाहिए। हम यहाँ पे डायरेक्टली ए माइनस बी का होल स्क्वायर वाला फार्मूला नहीं लगाएंगे क्योंकि यहाँ पे आर जो है वो ज़रूरी नहीं कि नंबर्स हों। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से लिखेंगे one minus A one minus A, ठीक है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाएंगे। यहाँ पे इसको हम एक सिंगल एलिमेंट मान लेते हैं, इसको हम इधर ले जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, one into one minus A minus का ए वन माइनस ए। फिर इसमें हम लेफ्ट डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाएंगे तो ये वन इंटू, पहली बात तो वन है और ये एक एलिमेंट है तो इसको हम डायरेक्टली वन माइनस ए लिख सकते हैं, माइनस यहाँ पे हम लगाएंगे तो ये हो जाएगा A into one minus A into A, ठीक है। और ये हमारा क्या है, इसको वन लिख लेंगे और ये हो जाएगा माइनस ए माइनस ए तो टू ए हो जाएगा ये, और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा हमारा, यहाँ पे देखो ये ए स्क्वायर हो जाएगा और हमें क्या दे रखा है, A is an idempotent element. तो यहाँ पे ये जो है वो प्लस का आएगा क्योंकि यहाँ अंदर ले जाएंगे तो ये प्लस का ए बचेगा और ये हो जाएगा वन माइनस ए, ठीक है। तो ये इम्प्लाई करेगा one minus A is idempotent. तो इस तरह से हम यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में जो है हम बात करेंगे आर्थोगोनल Idempotent Element के बारे में। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।